नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ जावा। देखिए, पिछली क्लास में हमने बात करे थे जो जावा है उसके क्या उपयोग है, यानी कि क्या क्या आप उसमें डेवलप कर सकते हैं, उसका इंट्रोडक्शन, और साथ ही हमने प्लेटफॉर्म के बारे में जाने थे। तो जब हम बात करें हिस्ट्री की, तो जब वर्तमान में जो जावा देख रहे हैं हम, जो भी वर्जन देख रहे हैं, तो क्या जो वर्जन हम देख रहे हैं वही वर्जन हमको शुरुआत से मिल रहा है कि बिल्कुल नहीं, क्योंकि कोई भी चीज़ जब बनती है तो शुरुआत में उसका जो स्टार्टअप होता है बहुत ही लो लेवल में होता है, और लो लेवल में होते होते धीरे धीरे उसको अपग्रेड किया जाता है और जो अभी वर्तमान में हमको दिख रहा है वो उसका रूप देखने को मिल जाता है। उसी प्रकार हमको जावा भी देखने को मिलेगा। तो जावा के बारे में हम बेसिक से, यानी कि कहानी कहाँ से शुरू हुई थी और अभी वर्तमान कहाँ तक हुआ है, सारी चीज़ें हम जानेंगे इसी क्लास में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हम हिस्ट्री के बारे में बात करें तो हिस्ट्री के बारे में हमको ये चीज़ें देखने को मिल रही है कि इसकी हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यानी कि काफ़ी मज़ेदार है। मज़ेदार क्यों? क्योंकि इसकी शुरुआत ही हुई थी जो आपकी टीवी कंट्रोल होता है, रिमोट कंट्रोल होता है, या फिर इंटरेक्टिव टेलीविज़न होता है, सेट टॉप बॉक्स होता है, उस चीज़ के लिए इसका निर्माण किया गया था। मतलब पहला इसका प्रोजेक्ट ही हुआ था जो इंटरेक्टिव टेलीविज़न है, सेट टॉप बॉक्स जैसे कारनामों को हल करने के लिए, उसके प्रोग्राम को हल करने के लिए इसका जो है शुरुआत की गई थी। और ये जो शुरुआत है उस समय काफ़ी अपग्रेड मानी जाती थी। क्यों? क्योंकि उस समय वायर्ड मीडिया चलती थी, वायर या डिजिटल केबल टेलीविज़न इंडस्ट्री था। सेट टॉप बॉक्स डिजिटल रूप से कैसे चलता था? वायर्ड के माध्यम से चलता था। इसका जो शुरुआत हुई थी वो ग्रीन टीम के द्वारा हुई थी। ग्रीन टीम क्यों? क्योंकि आगे हमको पूरी कहानी देखने को मिलेगी। उसके बॉस थे जेम्स गोसलिन, जिसके बारे में हमने पीछे की क्लास में बात किया है। उनके साथ में कुछ मेंबर थे, उन्हीं के द्वारा सेट टॉप बॉक्स, टेलीविज़न और इसी से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी थी उनके लिए इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया था। अब java programming के बारे में हमने जैसे बात करी, ये हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, काफ़ी सिंपल है, रोब्यूस्ट है, पोर्टेबल है, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, सिक्योर्ड है, हाई परफॉर्मेंस इसको देखने को मिल जाता है, इसमें सारी फैसिलिटी। साथ ही जावा आपको डायनेमिक देखने को मिल जाती है, परिवर्तन हो सकता है इसमें समय के अनुसार। जेम्स गोसलिन इसके जो है बॉस यानी कि फादर माने जाते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में जावा बना था। ये सारी कहानी तो आपको पीछे क्लियर हो गई होगी। तो अभी हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहली जो बात हुई थी, इसकी जो शुरुआत है इंटरेक्टिव टेलीविज़न बोले तो सेटअप बॉक्स है या अन्य इसी प्रकार की चीज़ों के लिए इसका जो है शुरुआत हुई थी। और जेम्स गोसलिन थे, इनके साथ में कुछ लोग और थे, यानी कि मुख्य रूप से तीन लोगों की टीम थी। तीन लोगों में आपको देखने को मिल जाता है, एक व्यक्ति और था माइक नाम का, एक और व्यक्ति था पैट्रिक नाम का, और एक व्यक्ति ये थे जेम्स गोसलिन जो बॉस थे इस टीम के। और इस टीम को हम बोल देते थे ग्रीन टीम। क्या बोल देते थे? Green team.
ग्रीन टीम जो थे ये कंप्लीट रूप से सन माइक्रो सिस्टम के इंजीनियर थे, जिनको मिलाकर एक ग्रीन टीम बनाई गई थी और इनको टारगेट दिया गया था कि एम्बेडेड सिस्टम, जो कि आपको सेट टॉप बॉक्स जैसी टेक्नोलॉजी है, ये जो वर्तमान में आप देख पा रहे हैं, इनके लिए प्रोग्राम करना इसका मुख्य उद्देश्य था। और ये जो ग्रीन टीम को जो प्रोजेक्ट दिया गया था सेट टॉप बॉक्स में प्रोग्रामिंग करने का, इसको ग्रीन प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? ग्रीन प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता था। तो उसी प्रकार पहला जो प्रोजेक्ट बना था इनके द्वारा कंप्लीट, इसको ग्रीन टॉक नाम दिया गया। ग्रीन टॉक का जो एक्सटेंशन था जी टी था, मतलब पहला जी निकाल लिया और फिर टी निकाल लिए, ग्रीन टॉक बना। अब ग्रीन टॉक के बाद फाइनली इन्होंने एक जो है प्रोजेक्ट में, जब इनका प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ तो ओएक नाम से एक लैंग्वेज को डेवलप किया। ओएक एक ट्री का नाम था, परंतु ओएक जो था ग्रीन प्रोजेक्ट का आउटपुट तो बना था, परंतु यहाँ पे ओएक का नाम बदल कर क्या कर दिया गया, जावा। क्यों कर दिया गया भाई? सिंपल सी बात है, ओएक जो था जितनी भी कंट्री हुई थी, मतलब यू एस ए के अंतर्गत फ्रांस है, जर्मनी, रोमानिया, अन्य जो कंट्री थी, इनका एक नेशनल सिंबल माना जाता था जो ओएक था। इसी कारण इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, जावा। अब मुझे बताइए कि ओएक का नाम बदलकर जावा क्यों कर दिया गया? तो जावा क्यों किया गया? सिंपल सी बात है, इन्होंने टीम, मतलब जो इनकी टीम थी, ओएक जब नेशनल सिंबल मिला और ओएक जो है कंपनी के नाम से ट्रेडमार्क मिला, तो उन्होंने एक मीटिंग यहाँ पे की। सभी लोगों ने जो सन माइक्रो सिस्टम के इंजीनियर थे, तो उन्होंने एक मीटिंग की और मीटिंग में सभी ने अपने अपने, मतलब सभी लोगों ने अपने अपने नाम के सुझाव दिए कि भाई इस ओएक का नाम जब नहीं रखना है ओएक तो क्या नाम रखना है। तो सिल्क है, रेवोल्यूशनरी रेवोल्यूशनरी है और बहुत सारे डी एन ए है, जोल्ट है, बहुत सारे नाम दिए गए। उन्हीं में जावा भी था। जिस प्रकार सिल्क ट्रेंडिंग नाम था, उसी प्रकार जावा भी ट्रेंडिंग नाम था, मतलब सबसे ज़्यादा सुझाए गए नामों में। और मुख्य रूप से बात की जाती है कि जो जेम्स गोसलिन थे, इनके द्वारा सबसे ज़्यादा सुझाए गए नाम, मतलब सबसे ज़्यादा परसेंटेज जावा को दिया गया। अब जावा को इन्होंने नाम क्यों दिया? जावा को इसलिए प्रायोरिटी दी गई क्योंकि आप देख सकते हैं, जैसे वर्ल्ड मैप की बात करें तो वर्ल्ड मैप में हमारे पास में इंडोनेशिया का मैप देखने को मिल जाता है। ये देखिए हमारे प्यारे भारत के नीचे साइड इंडोनेशिया प्राय एक प्रकार से द्वीपों का देश है। द्वीप यहाँ पे बहुत सारे, सबसे ज़्यादा द्वीप देखने को मिलते हैं। द्वीपों में एक द्वीप भी देखने को मिल जाता है जिसका नाम है जावा। आप देख सकते हैं इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के अंतर्गत जावा द्वीप है और जावा द्वीप में एक कॉफ़ी का निर्माण हुआ है। कॉफ़ी यहाँ पे काफ़ी चलती है और उस कॉफ़ी को क्या नाम दिया गया है, जावा नाम दिया गया। तो सिंपल सी बात है, जावा नाम दिया गया। और यहाँ पे जो हमारा सन माइक्रो सिस्टम का ऑफिस देखने को मिल जाता है, जिसके अंतर्गत जो इंजीनियर है जेम्स गोसलिन, तो इनके ऑफिस के साइड में भी एक आ, जो है कॉफ़ी का पेड़ लगा था, कॉफ़ी के पेड़ लगा था और उस कॉफ़ी के पेड़ से जो बीन्स निकलती थी उसी से कॉफ़ी यहाँ पे बनती थी और उसी को पीकर इस ग्रीन प्रोजेक्ट में इन्होंने काम किया था, जिससे निकल कर के आई थी वो एक आई थी। ठीक है, वो एक तो ट्री था भाई, सिंपल सी बात है, और उसी ट्री से निकल कर ये ग्रीन प्रोजेक्ट में इन्होंने काम किया। और सिंपल बात है, यहाँ पे जावा कॉफ़ी का नाम था, तो उसी कारण इन्होंने भी इस लैंग्वेज का नाम क्या कर दिया गया, जावा कर दिया। जावा का कोई स्पेशल मतलब नहीं है, ऐसा नहीं कि हम फुल फॉर्म देखें उसका मतलब क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। जावा एक सिंपल नाम है जो किससे लाया गया है, इंडोनेशिया के अंतर्गत जो कॉफ़ी है उससे लाया गया है। और किन्होंने रखा ये नाम, जेम्स गोसलिन ने, जो कि सन माइक्रो सिस्टम के अंतर्गत इंजीनियर थे, और इन्होंने ही इसको सिंपल यहाँ पे देखने को मिला उन्नीस सौ पंचानवे में डेवलप किया। तो यहाँ तो कहानी हो जाती है कि उन्नीस सौ पंचानवे तक ये जो कहानी है किसकी, जावा की। जब बात करें उन्नीस सौ पंचानवे की ही, तो इसी समय एक मैगज़ीन थी, मैगज़ीन में टॉप टेन जो बेस्ट प्रोजेक्ट थे उन्हीं में ही जावा का नाम रखा गया। मतलब दुनिया भर के टॉप टेन जो प्रोजेक्ट थे, जिसमें ग्रीन प्रोजेक्ट था, ग्रीन प्रोजेक्ट का आउटपुट क्या आया, जावा। तो जावा को टॉप टेन प्रोजेक्ट में शामिल किया गया, मतलब टॉप टेन जो प्रोडक्ट थे उनमें इसको शामिल किया गया। और यहाँ जब जावा को डेवलप किया गया तो उसको रन करने की बात आई, रन करने के लिए हमको ज़रूरत पड़ती है जे डी के की। जे डी के का मतलब हो जाता है जावा डेवलपमेंट किट। होता क्या है, जिस प्रकार हमको कोई भी काम करना उसके लिए बहुत सारे टूल्स या सभी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पड़ती है, उसी प्रकार जावा के प्रोग्राम को रन करने के लिए किट की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें विभिन्न टूल्स होते हैं। तो उस टूल्स के कलेक्शन को बोला जाता है जे डी के, जावा डेवलपमेंट किट, जिसका पहला वर्जन हुआ था वन पॉइंट ज़ीरो, जो कि जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में लॉन्च किया गया था। वर्तमान में देखें तो बाईस के आसपास, जब हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो बाईस के आसपास इसके वर्जन देखने को मिल जाते हैं जे डी के के। और यहाँ पे देखिए हम जे डी के के अंतर्गत विंडोज़ एप्लीकेशन, साथ ही web application, enterprise application, mobile application, ये सारी चीज़ हम यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। जे डी के का जो वर्जन है उन्नीस सौ छियानवे में लॉन्च हुआ, फिर वन पॉइंट वन लॉन्च हुआ, यहाँ पे वन पॉइंट टू, इसी प्रकार कहानी धीरे धीरे कंप्लीट होती हुई। और जावा का जो वर्जन चलता है वो ऐसी चलता है, ऐसी का मतलब स्टैंडर्ड एडिशन, जिसके अंतर्गत ये सारे काम हम आसानी से कर सकते हैं। इसका इसका मतलब है कि ये सारे जो एप्लीकेशन है हम आसानी से डेवलप कर सकते हैं। दो हज़ार बाईस तक अगर देखें, दो हज़ार बाईस तक यहाँ अठारह नंबर का जो जे डी के वर्जन है वो आ चुका था। और अभी वर्तमान में आपको जे डी के के वर्जन की बात करूँ तो जे डी के का जो वर्जन है बाईस देखने को मिल जाता है। हम कंप्लीट सेटअप यहाँ पे बात करेंगे जे डी के के संबंध में। तो चलिए एक ओवरव्यू मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। जैसे हम ओपन करें और यहाँ पे आ, सिंपल हम लिख देते हैं जे डी के, जे डी के हम लिख देते हैं और जे डी के लिखेंगे। देखिए यहाँ ओरेकल डॉट कॉम के नाम से साइट है। जैसे हमने क्लिक करें जावा, जे डी के। तो यहाँ देखिए एक पेज खुलता है आपका ओरिकल का, आगे हम पूरा डाउनलोड करना मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए जे डी के का बाईस नंबर का वर्जन मिलता है, पीछे के भी वर्जन मिल जाते हैं। साथ ही आप देखोगे तो इसके अलग अलग प्लेटफॉर्म हैं। लाइनेक्स के अंतर्गत आप डाउनलोड कर सकते हैं जे डी के, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत डाउनलोड कर सकते हैं और विंडोज़ के अंतर्गत। जैसे हमारा सिस्टम है विंडोज़, जैसे देखिए विंडोज़ का लोगो है तो हम विंडोज़ में जाएंगे और विंडोज़ में जाके हम देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे सिक्सटी फोर बिट जो इंस्टॉलर है उसको, और बाद में हम इंस्टॉल कर लेंगे। तो चलिए ये तो कहानी है सेटअप करने की, सेटअप करना हम आगे देखेंगे। अभी मैं बता रहा था आपको हिस्ट्री, I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है, लेक्चर में कोई सुझाव देना है, और अगर पसंद भी आते नहीं आते, सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आता तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जो आगे इस लैंग्वेज को जो है सीखना चाहते हैं अच्छे से। और किसी भी प्रकार से आपको कोई डाउट रहता तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।